नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है IFCI Limited. ये स्टॉक 71.60 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में फ्राइडे को इसने 1.80% का अप मूव दिया था। मार्केट कैप हो गई है इसकी 18,724 करोड़ की। मोटर होल्डिंग 71.70% है। बुक वैल्यू 20.60 है। डिविडेंड ये स्टॉक देता नहीं एंड फेस वैल्यू 10 है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूँगी, आप देख सकते हैं। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो ये स्टॉक 50 एंड 200 दोनों डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। पी रेशो मीडियन से छोटू सी ऊपर है फाइव ईयर्स के टाइम स्पैन पे एंड वन मंथ पे देखें तो मीडियन से काफ़ी नीचे है। मीडियन यहाँ पे 160 के आसपास है एंड पी रेशो 91.80 पे है, तो काफ़ी नीचे है। ये एक पॉजिटिव पॉइंट है। सेल्स एंड मार्जिन की बात करें तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन हमारा 99.87 पे है and operation profit margin last time nine fifty five point six two percent पे था। अभी इस क्वार्टर में जब सेल्स भी कम हुई थी एंड ओपीएम भी 45.81 पे है, तो ये भी थोड़ा सा डाइव डाउन किया है यहाँ पे। अभी के लिए चलते हैं हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए ये स्टॉक हमें, ये तो पहले एट्थ को आया था इसका रिजल्ट एंड नाइन्थ को हमें मार्केट से ये काफ़ी नीचे क्लोजिंग इसने दी थी मार्केट में, तो 5.79% का इसने डाउन मूव दिया था, लगभग 6% के आसपास का। नेक्स्ट डे इसने रिवर्सल ज़रूर दिया, फाइव परसेंट के आसपास का अप मूव दिया, बट ऑफकोर्स यहाँ पे रेजिस्टेंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसकी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, उसको ब्रीच करके नीचे गया, रेजिस्टेंस काफ़ी है। तो उसके बाद मार्केट भी आपको पता है चौपी सी चली थी। तो अभी फ्राइडे को तो मार्केट ने काफ़ी अच्छा मूव दिया है, बट स्टॉक्स कुछ तो काफ़ी अच्छा मूव दे गए हैं, कुछ अभी अटके हुए हैं, तो इसका रिजल्ट बेसिकली अच्छा नहीं आया था, तो वो भी एक रीज़न था इसके डाउन मूव का। तो अभी के लिए देखिए तो ये जो इसकी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है ये 72 की एंड ये जो है 74.30 की, ये दो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है एंड अभी ये इन दोनों रेजिस्टेंस के नीचे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। आरएसआई जो है 47.54 पे है। आरएसआई के पास रूम बहुत है अगर यहाँ से निकल के मूव देना चाहे, बट क्योंकि रिजल्ट भी इतना कुछ खास नहीं रहा है एंड मूव मार्केट भी थोड़ी चॉपीनेस देखी गई है मार्केट में, तो थोड़ा सा यहाँ पे मुझे लगता है संभल के चलने की ज़रूरत है। हालांकि हमें इन्वर्टेड हैमर यहाँ पे ज़रूर मिला है एंड हो सकता है कि मार्केट जैसे सही हो जाए वैसे ये भी स्टॉक साथ में सही हो जाए। अभी के लिए वीकली चार्ट एक बार हम चेक कर लेते हैं। तो वीकली चार्ट की बात करें तो यहाँ पे हमें रिवर्सल तो ज़रूर देखने को मिला है वीक पे, हालांकि हमें डाउन मूव भी मिला है बट रिवर्सल के साथ हमें काफ़ी अच्छा यहाँ पे देखने को मिला है अप मूव। तो यहाँ पे अगर हम डाउन मूव की बात करें तो बेसिकली डाउन मूव नहीं, इस वीक में हमें 1.29% का अप मूव ही मिला है। आरएसआई ने 60 के पास आके रिवर्सल लिया है, हालांकि यहाँ पे कंसोलिडेट करी है आरएसआई थोड़ी सी, बट अगर मार्केट में रिकवरी जोन आ जाता है तो मुझे लगता है कि उसके साथ साथ ये स्टॉक भी वापस जा सकता है। अभी के लिए डेली चार्ट पे चलते हैं ना, एक बार बीएसई पे चलते हैं। उससे पहले एक बार बॉलिंजर बैंड का देखते हैं एंड ये 20 डेज सिंपल मूविंग एवरेज से नीचे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, तो इसको एक तो 20 डेज सिंपल मूविंग एवरेज का ही कप आएगा। ये जो रेजिस्टेंस है यहाँ पे 77 पे है अभी 20 डेज सिंपल मूविंग एवरेज। एंड ये जो रेजिस्टेंस है यहाँ से इसको हिकअप एक चैनल में फिर से ये एंटर करेगा स्टॉक, उसका आएगा। एंड दूसरा तो ये दो रेजिस्टेंस तो एक 72 की एंड 74.30 के आसपास है, तो 74 की एंड 72 की जो रेजिस्टेंस है ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो इनका हिकअप इसको ज़रूर रहेगा। अभी के लिए चलते हैं एक बार बीएसई पे। बीएसई पे देखिए इसका प्राइस बैंड जो है वो 20% का है एंड न्यूज़ एज सच कोई भी नहीं है अभी, बट यहाँ पे ये बहुत ध्यान देने वाली बात है कि डिलीवरी परसेंटेज इसका 17.22 गया है। दैट मीन्स स्टॉक को अकोमुलेट नहीं किया जा रहा है, स्टॉक ज़्यादा जो है वो ट्रेड ही हो रहा है। एंड यहाँ पे सेलर्स का दबाव भी यहाँ पे देखने को ऑफकोर्स हमें मिला है, कोशिश तो इसने करी थी। तो अभी अगर फ्रेश एंट्री की हम बात करें, ट्रेडिंग व्यू की फ्रेश एंट्री तो यहाँ पे न्यूट्रल है। एंड uh, मुझे लगता है अगर लॉन्गर रन के लिए बनाना चाहें थोड़ा सा, लाइक लॉन्गर रन के लिए यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ टू मंथ्स की, तो टू मंथ्स की अगर बनाना चाहें, हालांकि ये कोई हम बहुत सिस्टमेटिक तरीके से टारगेट नहीं लेके चल रहे हैं, बट टू मंथ्स की अगर हम बनाना चाहें तो मुझे लगता है इसके आसपास ये स्टॉक ट्रेड करता हुआ हो सकता है 95 टू 100 के बीच में। एंड वहाँ पे 33% के मूव की आसपास की उम्मीद है, क्योंकि यहाँ पे अगर हम देखें, अगर ये चैनल को ही अगर पुराने इसके अंदर ही ये ट्रेड करता है तो ये 30, 26 और 30 के बीच में मूव देता है। तो यहाँ पे स्टॉक काफ़ी नीचे है एंड थोड़ा सा दो महीने की कैंडल होगी तो थोड़ा सा ये ऊपर भी जाएगा, इसका जो इसको थोड़ा ऊपर कर ही लेते हैं हम, तो यस, तो ये थोड़ा ऊपर भी जाएगा। तो मुझे लगता है उसके हिसाब से अगर हम देखें तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा आगे आएगा। तो यहाँ पे हम इसको थोड़ा सा ब्रॉड कर सकते हैं, तो चैनल का रेजिस्टेंस हमें इसके आसपास आएगा, तो यस हम इसके आसपास की उम्मीद कर सकते हैं। तभी मैंने यहाँ पे 95 टू 100 का बोला। तो टू मंथ्स में मुझे लगता है ये कर सकते हैं। अब बाकी अभी के जो चार्ट पैटर्न बन रहा है उसकी बात कर रही हूँ, रेस्ट जिस जिस तरीके से जैसे ये मार्केट मूव करेगी एंड जैसे ये स्टॉक मूव करेगा तो वो फैक्टर तो ऑफकोर्स बीच में आते रहेंगे एंड हम इनको टारगेट्स को चेंज करते रहेंगे। तो अभी के लिए अगर ढंग से देखा जाए तो ये टारगेट्स कुछ बहुत ज़्यादा प्रॉमिसिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ को एनालाइज करके बनाए गए हैं जो कि है ये जो पैटर्न फॉलो करता है, जो इसमें ट्रेड करता है, ये जब भी stock channel to channel trade करता है तो उसको देख के बनाए गए हैं। तो अभी के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉमिसिंग नहीं है। फ्रेश एंट्री के लिए तो मुझे लगता है कि अभी लॉन्गर रन के लिए ज़रूर बना सकते हैं, बट शॉर्टर रन के लिए तो मुझे नहीं लगता बनानी चाहिए, क्योंकि एक तो ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, दूसरा मार्केट में जब तक रिकवरी की कंफर्मेशन कैंडल नहीं आ जाती, क्योंकि क्या हो रहा है मार्केट में एक दिन हमें अच्छा मूव मिल रहा है और उसके अगले दिन दो दिन मार्केट नीचे गिरती जा रही है, तो उस चीज़ को जब तक हमें स्टेबिलिटी नहीं मिलती है, क्योंकि मार्केट ने रिकवर तो देखिए हो ही जाना है, उम्मीद तो मेरे को लास्ट वीक की थी कि रिकवर हो जाएगी, बट बीच में छुट्टी भी पड़ गई तो मोमेंटम भी थोड़ा टूट जाता है। तो अभी के लिए मुझे लगता है कि थोड़ा सा संभल के चले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एंड ये वाली जो रेजिस्टेंस है 73.37 की, जहाँ से ये रिजेक्शन लेके आया है वो चैनल की भी बनती है एंड यहाँ पे इसकी कैंडल्स भी रही हैं, तो छोटा सा लाइट सा हम ये लेके चलते हैं। तो यहाँ की रेजिस्टेंस हमें बनती हुई दिखाई दे रही है, इसको हम येलो कर लेते हैं। तो छोटी सी रेजिस्टेंस ऑफ कोर्स यहाँ पे था, हो सकता है ये स्टॉक यहाँ से निकल के सेवेंटी टू एंड सेवेंटी फोर के बीच में ट्रेड करे थोड़ी देर, तो उस चीज़ को ध्यान में रख के चलें। एंड स्टॉप लॉस अपना ज़रूर लेके चलें, क्योंकि मार्केट में कब करेक्शन आ सकता है, कब कोई डिजास्टर्स न्यूज़ आ जाए, कभी कुछ हो जाए, तो अपना best case scenario, worst case scenario, medium scenario, जो भी सिनेरियो आप लेके चलेंगे उसमें अपना स्टॉप लॉस ज़रूर लेके चला करिए। तो ये मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानी समझिए पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।